आयोध्या में रामलला की प्राणप्रतिष्ठा की घड़ी आ चुकी है, यहाँ विधियों और अनुष्ठानों का क्रम पहले ही शुरू हो गया है प्राणप्रतिष्ठा की अनुष्ठान को चौथे दिन शुकरवार को सुबह 9 बजे अरणी मंथन से अगनी प्रकट की गई और अगनी प्रकट के साथ चौथे दिन का अनुष्ठान शुरू हो गया इसी बीच रामलला की मूर्ति की बेहत खास तस्वीर भी हम सब के सामने आई और इस तस्वीर में उनके पूरे स्वरूप को देखा जा सकता है तस्वीर में रामलला माथे पर तिलक लगाए बेहत सौम में मुद्रा में दिख रहे हैं हलाके राम लला की ये तस्वीर गर्भ ग्रह में लाने से पहले की है, अभी भगवान की आखों पर पट्टी बंधी हुई है, आईए जानते हैं कि राम लला की मूर्ती की विशेश्टाएं क्या हैं, तो भगवान राम के बाल रूप की मूर्ती को गर्भ ग्रह में स्थापित कर दिया गया है मूर्ती पर भगवान राम की आँखों पर पट्टी बंधी हुई है 22 जन्वरी को प्रधान मंत्री नरेंद्र मोधी जब आज इस मूर्ती की पट्टी हटा कर प्रान प्रतिष्ठा करेंगे इससे पहले वारल तस्वीर में भगवान राम के पूरे स्वरूप क को देखा गया था तस्वीर में रामलला माथे पर तिलक लगाए एक सौम्मि मुद्रा में नजर आ रहे हैं रामलला के चहरे पर भक्तों का मन मोह लेने वाली मुस्कान दिखाई दे रही है मूर्ती के अगर हम विशेशताय देखें तो इसमें कई तरह की खुबिया हैं मूर्ती श्याम श्रिला से बनाए गई है जिसकी आयू हजारों साल की होती है मूर्ती को जल से कोई नुकसान नहीं होगा चंदन रोली आदी लगाने से भी मूर्ती पर कोई प्रभाव नहीं पड़ेगा मूर्ती का वजन करीब 200 किलोग्राम है और इसकी उचाई 4.24 फिट जबकी चौडाई 3 फिट की बताई जारी है कमल दल पर खड़ी मुद्रा में मूर्ती हाथ में तीर और धनुष लिये हुए है कृष्ण शैली में इस मूर्ती को बनाया गया है अगर आप मूर्ती को देखें तो इसके उपर स्वास्तिक ओम चक्र गदा सूर्य भगवान विराजवान है रामलला के चारो और एक आभावंडल है और श्रीराम के भुजाएं घुटनों तक लंबी है मस्तक सुन्दर आखें बड़ी और ललाट भव्य है भगवान राम का दाहिना हाथ आशिरवाद की मुद्रा में है मूर्ती में भगवान विश्णू के दस अवतार भी दिखाई दे रहे है मूर्ती नीचे एक और भगवान राम के अन्यभक्त हनुमान जी तो दूसरी और गरुड जी को उकेरा गया है इस मूर्ती में पांच साल के बच्चे की बाल सुलब को मलता जहलकती है और मूर्ती को मूर्तीकार अरुन योगी राज ने बनाया है श्रीराम जन्मभूमी तीर्थ शेत्र के अधिकारियों का कहना था कि जिस मूर्ती का चैन हुआ उसमें बालत्व, देवत्व और एक राजकुमार तीनों की छवी दिखाई दे रही है आयुध्या के श्रीराम मंदिर में तीन मूर्तियों को स्थापित किया जाएगा जिसमें से एक मूर्ती को गर्भगरी में स्थापित किया जाएगा इनके बनने के बाद सबसे बड़ा सवाल तो ये था कि गर्भगरी में किस रूप में रामलला विराज मान होंगे मूर्तिकारों ने तीनों मूर्तियों को इतना सुन्दर बनाया कि चयन करना कठिन हो रहा था कि कौन सी सुन्दर है और कौन सी उतनी नहीं अंतता बाल रूप वाली मूर्ति को राम मंदिर के गर्भगरे में विराज जाने का फैसला लिया गया 22 जन्वरी को आज सुबह रामलला के विग्रह की पूजा की जाएगी और दोपहर में म्रिग शिरा नक्षत्र में रामलला की इसी मूर्ति का अभिशेक किया जाएगा पीम नरेंद्र मोदी के हाथ हो श्री रामलला के विग्रह की प्रान प्रतिष्ठा होगी रामलला रामनगरी के पंचकोसी परिक्रमा करेंगे आयुध्या के मंदिरों में दर्शन पूजन करेंगे प्रान प्रतिष्ठा का कारिक्रम बेहत भव्य होगा सियासर सिनिमा से लेकर खेल और अध्यात्म से जुड़ी तमाम हस्तियां भी पहुँचेंगी उनके बारे में भी हम आपको बताएंगे और कारिक्रम में शामिल होने के लिए प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी, कई लोग चाहे वो क्रिकेट जगत से हों, द्योगपती जगत से हों या फिर संत जगत से विभिन देशों के प्रतिनिधी भी इसमें शामिल होगे अगर आप ये वीडियो यूट्यूब पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें अगर आप फेस्बुक पर ये वीडियो देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें